Things are uh, this pillow, pillow or something. Uh, by that uh, he has compressed uh, his neck.
ये हैं सूचना सेठ के चार साल के बच्चे का पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर कुमार नायक, जिन्होंने जनवरी दो हज़ार चौबीस में ही सूचना सेठ के बेटे चिन्मय की मौत गला दबाने की वजह से हुई है, इस बात पर मुहर लगाई थी। लेकिन सूचना सेठ लगातार बेटे की मौत को लेकर पुलिस को गुमराह करती रही। जैसा कि आपको पता है कि छह जनवरी दो हज़ार चौबीस की रात को गोवा के कैंडोलिम इलाके के एक होटल में सूचना सेठ ने अपने चार साल के बच्चे की अपने ही हाथों से गला घोंटकर हत्या कर दी थी। इसके बाद सूचना सेठ ने होटल छोड़ दिया, लेकिन पुलिस ने उसे बच्चे की लाश के साथ गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी के बाद से लगातार पुलिस सूचना से पूछती रही कि बेटे की मौत कैसे हुई है और एक मां ने ही अपने बेटे को मौत के घाट क्यों उतारा। लेकिन सूचना ने इन सवालों के जवाब सीधे तौर पर पुलिस को नहीं दिए। पर अब इस हत्याकांड के करीब तीन महीने के बाद आखिरकार गोवा पुलिस ने इन दोनों सवालों के जवाब दे दिए हैं। पुलिस ने सूचना सेठ को अपने ही बेटे का कातिल साबित करने के लिए छह सौ बयालीस पन्नों की चार्जशीट पणजी के चिल्ड्रंस कोर्ट में दायर कर दी है। इस चार्जशीट के मुताबिक सूचना सेठ ने ही गला घोंटकर अपने बेटे को मौत के घाट उतारा है। पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर ने भी अपनी रिपोर्ट में कहा था कि मौत गला घोंटने की वजह से ही हुई है।
Uh, he has been uh, strangulated by mostly probably smothering, and he has died because of strangulation.
So was there any weapon that was used? Did you find any blood marks?
No weapon. I think uh, he has used some material to, to compress uh, his uh, chest, uh, neck. Mostly commonly available things are uh, this pillow, pillow or something. Uh, by that uh, he has compressed uh, his neck.
So when you check the,
Of uh, smothering, that is means uh, strangulation. When you compress neck, uh, so the, the veins of the uh, chest or lower parts of the body and also the head and neck, they will not drain. The blood will stop there. So because stop, blood stops there, the veins get engorged. Even congestion of the face and uh, even other parts also occurs.
but otherwise no blood marks on the body, sir.
No, no, no blood marks.
पहले पुलिस को शक था कि शायद सूचना ने अपने बेटे को जहर दिया है, लेकिन Goa state forensic science laboratory ने विसरा की जांच के बाद जो रिपोर्ट दी है उसमें कहीं जहर का जिक्र नहीं है। मेडिकल रिपोर्ट के बाद ये साफ हो गया है कि सूचना सेठ ने बच्चे का गला दबाया, जिसकी वजह से उसकी मौत हुई है। पुलिस के सामने एक और सवाल था कि क्यों एक मां ही अपने चार साल के मासूम बच्चे की दुश्मन बन बैठी। इसके जवाब में पुलिस ने सूचना सेठ के हाथ से लिखी एक पर्ची चार्जशीट के साथ बतौर सबूत कोर्ट में सबमिट किया है, जिसमें सूचना ने लिखा है कि उसने ये सब इसलिए किया ताकि उसका बेटा अपने पिता से ना मिल सके।
Stage of investigation, so it requires more efforts to confirm what is the motive. But prima facie जब लेडी से हमारे इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स ने बातचीत की तो उन्होंने ये बोला कि उनके हस्बैंड के साथ जो रिलेशनशिप है that is not good. इनके डाइवोर्स प्रोसीडिंग्स ऑलमोस्ट फाइनलाइज भी हुआ है।
गोवा पुलिस के मुताबिक हैंडराइटिंग एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट से ये साफ हो गया है कि ये पर्ची खुद सूचना सेठ ने ही लिखी है। पर्ची पर लिखा है, मेरा बेटा अपने पापा के पास नहीं जाना चाहता, लेकिन मेरे एक्स हस्बैंड और फैमिली कोर्ट के जज मुझे धमकी दे रहे हैं कि अगर मैंने अपने चार साल के बेटे को उसके पापा के पास नहीं भेजा तो वो मुझे जेल भेज देंगे। मेरे वकील के पास कोई भी रास्ता नहीं है। मेरा बेटा अपने पापा के पास नहीं जाना चाहता, लेकिन मेरे एक्स हस्बैंड और फैमिली कोर्ट के जज मुझे धमकी दे रहे हैं कि अगर मैंने अपने चार साल के बेटे को उसके पापा के पास नहीं भेजा तो वो मुझे जेल भेज देंगे। मेरे वकील के पास भी कोई ऐसा रास्ता नहीं है जो मेरे बेटे को सेफ रख सके। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। सूचना सेठ के हाथ से लिखा अब यही नोट सूचना सेठ को जेल में रखने के लिए अहम कड़ी साबित होगा, जिसे पुलिस ने कोर्ट में सबमिट कर दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime Tak.